नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका chamatkari totke channel पर। आज की वीडियो में जानेंगे narak chaturdashi यानी छोटी दिवाली की पूजन विधि, शुभ मुहूर्त, छोटी दिवाली पर किए जाने वाले चमत्कारी उपाय। दिवाली से ठीक एक दिन पहले narak chaturdashi का त्योहार मनाया जाता है। इसे roop chaudas, kali chaudas और छोटी दिवाली के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन मृत्यु के देवता यमराज, भगवान श्री कृष्ण, काली माता, भगवान शिव और हनुमान जी और विष्णु जी के वामन रूप की विशेष पूजा की जाती है। शाम के समय दीपक जलाए जाते हैं और चारों ओर रोशनी की जाती है। narak chaturdashi का पूजन अकाल मृत्यु से मुक्ति और स्वास्थ्य सुरक्षा के लिए किया जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल narak chaturdashi 11 नवंबर को एक बजकर सत्तावन बजे से शुरू होकर अगले दिन 12 नवंबर को दोपहर दो बजकर चवालीस बजे पर इसका समापन होगा। ऐसे में माँ लक्ष्मी के आगमन को लेकर लोगों के घरों की साफ सफाई से लेकर तमाम तैयारियां शुरू कर दी हैं। narak chaturdashi को कुछ विशेष उपाय किए जाते हैं जिससे आपके जीवन में पूरे साल ना सिर्फ धन समृद्धि आती है बल्कि भय के साथ पाप व दुखों से मुक्ति मिलती है। आइए जानते हैं इन उपायों के बारे में। उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नए वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर लें। सबसे पहले तो दोस्तों, narak chaturdashi के शुभ दिन पर सुबह जल्दी उठकर पूरे शरीर में तेल की मालिश करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार तेल में माता लक्ष्मी का वास होता है तो वहीं जल में गंगा जी निवास करती हैं। यही कारण है कि narak chaturdashi के दिन तेल की मालिश और उसके बाद स्नान करने से माता लक्ष्मी और देवी गंगा का आशीर्वाद मिलता है, जो जीवन में सुख समृद्धि और धन प्राप्ति के लिए उपयोगी माना गया है। छोटी दिवाली के दिन मृत्यु के देवता यमराज की पूजा की जाती है और इसीलिए इस दिन को यम के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन घर में हर जगह दीपक जलाएं। इसके बाद दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके खड़े हो जाएं और प्रार्थना करें। ऐसा करने से भय से मुक्ति मिलती है और पितरों का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। narak chaturdashi के दिन भगवान कृष्ण ने नरकासुर नामक राक्षस का वध कर मोक्ष दिलाया था, इसीलिए भी इस दिन को narak chaturdashi कहा जाता है। इस दिन भगवान कृष्ण की पूजा अर्चना करना विशेष फलदायी माना जाता है। narak chaturdashi के दिन yam ka Deepak जलाया जाता है। एक बड़ा सा दीपक जलाएं और उसको पूरे घर में घुमाकर घर से कहीं दूर ले जाकर रख दे। ऐसा करने से घर की सभी नकारात्मक शक्तियां दूर चली जाती हैं और सकारात्मक ऊर्जा का संचार बना रहता है। छोटी दिवाली के दिन कुल देवी देवताओं की पूजा पाठ करनी चाहिए और उनके साथ पितरों के नाम का भी दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से दीपक की रोशनी पितरों तक पहुंचती है और वे इससे प्रसन्न होते हैं। पितरों के प्रसन्न होने से घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। छोटी दिवाली के दिन सभी देवी देवताओं की पूजा करने के बाद शाम के समय घर के मेन गेट के दोनों तरफ तेल के चौदह दीपक जलाएं। ऐसा करने से लक्ष्मी का घर में निवास होता है।
narak chaturdashi के दिन जड़ समेत मिट्टी से निकले हुए अपामार्ग यानी चिरचटा की टहनियों को सिर पर घुमाने की परंपरा है। कहा जाता है कि ऐसा करने से आपके सेहत को नुकसान नहीं होता है, साथ ही नरक का भय दूर होता है। आप चाहे तो लौकी के टुकड़े को भी सर पर घुमा सकते हैं और पानी में चिरचिरा के पत्ते डालकर स्नान भी कर सकते हैं। कपूर को सकारात्मक ऊर्जा का बहुत अच्छा स्रोत माना गया है। देवी लक्ष्मी को भी कपूर अति प्रिय है। narak chaturdashi के दिन kali chaudas भी होती है और इसमें कपूर के दीपक से देवी काली की आरती की जाती है। ऐसा करने से आपके जीवन में सारी मुसीबत खत्म हो जाएंगी और कपूर आपके घर के वातावरण को शुद्ध बनाता है। नरक चौदस के दिन आपको श्री हरि विष्णु जी को तिल जरूर अर्पित करना है, यह उनका अति प्रिय है। इतना ही नहीं, इस दिन अभिजीत मुहूर्त में आपको अपने पितरों को तिल वाले जल से तिलांजलि देनी चाहिए। ऐसा करने से पितृदोष कम होता है। पांच दिनों के दीप उत्सव के दौरान सफाई का विशेष महत्व होता है, खास तौर पर narak chaturdashi के दिन। माना जाता है कि इस दिन घर से फालतू का सामान जैसे टूटा फूटा फर्नीचर, बेकार जूते, फटे पुराने कपड़े आदि को निकाल देना चाहिए। साथ ही घर के अंधेरे वाले स्थानों पर दीपक जलाकर रोशनी करें। ऐसा करने से घर का वातावरण शुद्ध होगा, जिससे माँ लक्ष्मी का आपके घर में आगमन होगा। तो दोस्तों, ये थे narak chaturdashi के कुछ उपाय। इसी तरीके के और वीडियोस के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल chamatkari totke के साथ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।